आज मैं आपको बताऊंगा कि pagemaker 7.0 के अंदर सबसे आसान तरीका क्या है ब्रोशर्स डिज़ाइन करने का। जनरली क्या होता है, देखिए अलग अलग सॉफ्टवेयर्स का हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे एडोबी इलस्ट्रेटर हुआ, कोरल ड्रॉ हुआ, फ़ोटोशॉप हुआ। इन सब में हम लोग आसान तरीके से ब्रोशर्स जो है, ट्राईफोल्ड ब्रोशर हो, बाईफोल्ड ब्रोशर हो, ये सब बना सकते हैं। लेकिन अगर pagemaker 7.0 के अंदर ऐसा क्या है तरीका जिसके द्वारा हम आसानी के साथ ट्राईफोल्ड ब्रोशर कैसे बना सकते हैं, तो देखिए इसमें एक ऑप्शन दिया हुआ है जहां से आपको बिना, अगर आपको साई लेना नहीं मालूम है, कुछ भी नहीं मालूम है, तो भी आप pagemaker 7.0 के अंदर बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या करना होगा। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मेरा pagemaker 7.0 खुला हुआ है। तो जब आप ओपन करते हैं तो उसका कुछ लुक इस तरह अगर आपको नज़र आता है, तो यहाँ से आपको करना क्या है, आपको नया पेज ना लें, आप डायरेक्टली यहाँ से जो मेनू बार है यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, विंडो मेनू में जाएं। जाने के बाद यहाँ पे देखिए प्लगइन्स पैलेट है, देख सकते हैं यहाँ पे प्लगइन्स पैलेट है। यहाँ से इसके सब मेनू में जाएंगे, यहाँ पे देखिए शो टेम्पलेट पैलेट, यहाँ पे देख सकते हैं। इस पर अगर हम लोग क्लिक करते हैं तो इस तरह का देखिए टेम्पलेट्स इस तरह का आता है। अगर आप स्टार्ट जब करते हैं pagemaker के अंदर तो ये वाला स्टार्टिंग में ही आपको मिलता है। यहाँ पे देखिए टेम्पलेट्स दिया हुआ है, तो यहाँ पे कुछ टेम्पलेट्स ऐसे दिए हुए हैं जो ऑलरेडी बने बनाए हैं, आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली साइज वगैरह सब कुछ दिया हुआ है, सिर्फ आप उसमें टेक्स्ट फोटो वगैरह ऐड करके आप बना सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए कैटेगरी का जो बॉक्स दिया हुआ है, इसमें अगर क्लिक करते हैं, थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए ब्रोशर्स लिखा हुआ देख सकते हैं। इस पर आप क्लिक करें और यहाँ पे देखिए, ये देखिए ट्राईफोल्ड यहाँ पे आपको ब्रोशर्स आपको दिखाई दे रहा है, देख सकते हैं। यहाँ पे कोई सा भी एक ले सकते हैं, जैसे मान लेते हैं ये पहला वाला अगर मुझे लेना है, यहाँ पे बहुत सारे देखिए, यहाँ पे बहुत सारे ब्रोशर्स, यहाँ पे बाईफोल्ड है, यहाँ पे देखिए ट्राईफोल्ड दिया हुआ, तीन फोल्ड का जो होता है। अब यहाँ पे देख सकते हैं, इसको मैं अगर क्लिक करता हूँ, क्लिक क्लिक करने के बाद मान लेते हैं ये वाला मुझे लेना है। अब लेने के बाद यहाँ पे देखिए क्रिएट पब्लिकेशन है, इस पर क्लिक करते हैं। अब ये देखिए ओपन हो रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे बोल रहा है फॉन्ट मैचिंग रिजल्ट मिसिंग। बहुत बार ऐसा होता है कि जो यहाँ पे ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट जो फॉन्ट दिए हुए रहते हैं, अगर आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में इंस्टॉल नहीं है तो ये ऑप्शन शो करता है। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, इस पर ओके पे आप इसको क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे देखिए ये ब्रोशर्स यहाँ पे देखिए आ चुका है। देखिए अब यहाँ पे कुछ आप इस तरह आपको दिखाई दे रहा है, ये हो सकता है छोटा में, इसको मैं छोटा करके दिखाता हूँ, बड़ा करके भी दिखा दूंगा। और यहाँ पे देखिए अगर आप ध्यान से इसको देखिएगा तो जो हम लोग ट्राईफोल्ड जो ब्रोशर्स होता है उसके देखिएगा आपका एक आउटसाइड का पैनल रहता है, दूसरा एक इनसाइड का पैनल रहता है। तो आप नीचे जिस जगह आपका स्टार्ट बटन है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए दो पेज आपको बाय डिफ़ॉल्ट दिखाई दे रहा होगा नीचे में। देखिए यहाँ पे ये पहला वाला है जो आपका आउटसाइड ये है, जो हम लोग बनाते हैं ब्रोशर ट्राईफोल्ड का, उसका आउटसाइड का ये वाला लुक है। यहाँ पे देखिए एक दो तीन, कहने का मतलब ये है जो पोर्शन है ये आपका फ्रंट है और ये वाला आपका बैक है और ये वाला आपका फोर्थ पैनल है। मतलब ये वाला जो है ये अंदर जाता है पैनल, ये वाला ये पोर्शन अंदर जाता है। ये भी सब मैं हटा के आपको दिखाता हूँ करना क्या है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर नीचे में आता हूँ यहाँ पे दो नंबर पेज में, तो ये वाला इनसाइड वाला पोर्शन है, देख सकते हैं। इसमें भी तीन आपको यहाँ पे लेआउट दिखाई दे रहा है, एक ये, एक ये और एक ये दिखाई दे रहा है, तीन हिस्से में। ये वाला इनसाइड वाला है, देख सकते हैं। ये पैनल वन है, ये पैनल टू है, ये पैनल थ्री है, ये अंदर वाला हिस्सा है, ये इनसाइड वाला ब्रोशर का हिस्सा है। अब फिर से हम लोग एक नंबर पैनल पे यहाँ पे आ जाते हैं। अब देखिए थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट करता हूँ, छोटा करता हूँ पेज को, जिससे आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ये सब जो बने बनाए यहाँ पे कुछ टेक्स्ट वगैरह लिखे हुए हैं, तो आप चाहें तो इसको आप इसको हटा भी सकते हैं। फिर दूसरा वाला भी मैं देख लेते हैं, ये देखिए दूसरा वाला भी। अगर दोनों को एक साथ देखना है आपको तो सिंपल यहाँ पे जाइए आप, ये जो मेनू बार है लेआउट में यहाँ पे जाइएगा, यहाँ पे देखिए शॉर्ट पेजेस है, अगर इस पर क्लिक करते हैं तो इस तरह आपको लुक यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखिए दो पेज आपको यहाँ पे एक और दो, इसको आप बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ पे नीचे प्लस का बटन दिया हुआ है, यहाँ से आप जूम कीजिएगा तो आपको दिखाई देगा। देखिए ब्रोशर्स में जनरली क्या है, दो पार्ट होता है, एक होता है आउटसाइड वाला और एक होता है इनसाइड वाला। तो यहाँ पे देखिए एक, यहाँ पे देखिए एक ये कॉलम है, दो कॉलम, तीन कॉलम, ये अब आपका ये वाला आपका आउटसाइड वाला है और ये वाला इनसाइड वाला है। तीनों में देखिए तीन कॉलम, तीन तीन कॉलम है, छः पार्ट है, देख सकते हैं। कहने का मतलब है कि ये वाला अगर एक नंबर है तो यहाँ से जब डिज़ाइन करते हैं जो आउटसाइड वाला होता है एक नंबर, जो आपका फ्रंट वाला है, उसके बाद ये आपका दो नंबर इनसाइड वाला, और ये आपका तीन नंबर, और ये आपका चार नंबर देख सकते हैं, ये आपका पाँच नंबर और ये आपका छः नंबर, तो मतलब छः हिस्सा होता है। अब थोड़ा सा इससे हम लोग बाहर होते हैं। अब यहाँ से हम लोग ओके कर देते हैं कि ओके का बटन पे क्लिक किया। अब देखिए इसको करना क्या है, देखिए पहला वाला पेज में मैं चले जाते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ और ये देखिए देख सकते हैं जूम करके आपको दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, सब कुछ दिया हुआ है। यहाँ पे आपको आर्ट वर्क लगा सकते हैं, यहाँ पे तस्वीर प्लेस आर्ट वर्क है, यहाँ फोटो लगा सकते हैं, और ये सब टेक्स्ट वगैरह दिए हुए हैं। तो ये सब मुझे नहीं चाहिए, मतलब ये वाला जो पोर्शन है एडवर्टाइजिंग वर्किंग फॉर you, ये सब बताया गया। देखिए यहाँ पे आपको गाइडलाइन भी यहाँ पे दिया हुआ है कि भाई गाइडलाइन जो है इसी के अंदर आपको टेक्स्ट रखना है, सब कुछ यहाँ पे देखिए मेंशन किया हुआ है। सिर्फ इसको हटा के आप इसमें टेक्स्ट वगैरह पुट कर सकते हैं। यहाँ पे लोगो देखिए, लोगो के लिए भी यहाँ पे दिया हुआ देख सकते हैं। प्लस ये वाला आपका फ्रंट माने आउटसाइड का ये फ्रंट वाला हिस्सा है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ भी लोगो दिया हुआ है, यहाँ पे लोगो प्लस यहाँ पे देखिए एड्रेस दिया हुआ, अच्छी तरह से ये समझा दिया गया, देख सकते हैं यहाँ पे कि आप अपना जो भी कंपनी का लोगो बना रहे हैं आप ब्रोशर्स, यहाँ पे दिए, यहाँ पे देखिए वो एड्रेस देने के लिए यहाँ पे समझा दिया गया, मतलब कोई मुश्किल नहीं होगा। प्लस यहाँ पे ये इनसाइड वाला पोर्शन जाएगा, ये देखिए place art work, place art work, यहाँ भी सब कुछ दिया हुआ है। अब रहा सवाल ये सब तो मुझे नहीं चाहिए, तो इसको हटाएंगे कैसे, सिंपल है।
अब देखिए कंट्रोल कर थोड़ा सा पेज को मैं छोटा करता हूँ। देखिए यहाँ पे एक चीज़ बताया भी है, देखिए यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है template type brochure tri panel, तीन पैनल है देख सकते हैं, ट्राई लिखा हुआ है, कोड भी दिया है, डिस्क्रिप्शन भी दिया है, फॉन्ट फैमिलीज यहाँ पे दिया, सब कुछ दिया हुआ है यहाँ देख सकते हैं, कलर भी दिया है, कौन कौन कलर यहाँ पे टेक्स्ट वगैरह सब कुछ यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है। तो ये नहीं चाहिए तो इसको सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, सिंपली यहाँ पे क्लिक करते हैं, ये देखिए क्लिक किया और यहाँ से एडिट में जाके यहाँ से आप इसको क्लियर कर दीजिए। ये भी नहीं चाहिए तो इसको भी यहाँ से एडिट से यहाँ से आपको क्लियर कर दीजिए, हो गया। अब जैसे जो जो आपको नहीं चाहिए, मान लेते हैं ये सब कुछ नहीं चाहिए, ये वाला बॉक्स बना हुआ है ये भी नहीं चाहिए, तो इसको मैं यहाँ से एडिट में जाके यहाँ से डिलीट क्लियर कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पे अब क्या हुआ देख लीजिए यहाँ पे, अब देख ध्यान से देखिए, अब अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आर्ट वर्क, तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आप अपना टेक्स्ट वही यहाँ पे ऐसे सिलेक्ट करके यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे मुझे लिखना है G A U T A M Gautam लिखना है, उसके बाद यहाँ पे नीचे इंटर देके कुमार लिखना है, K U M A R Kumar लिख सकते हैं। ट्यूटोरियल यहाँ पे आप दे सकते हैं, मतलब ये फ्रंट वाला है। अगर आपको पसंद नहीं है तो सिंपली ये जो फ्रेम बने हुए टेक्स्ट के ये नहीं चाहिए, सिंपली इसको सिलेक्ट करके यहाँ से आप इसको यहाँ से क्लियर कर दीजिए, डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे फ़ोटो लगा सकते हैं, इसको भी नहीं रखना है आपको, सिंपली फ़ोटो आप ला के यहाँ से भी इसको आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, एडिट में जाके यहाँ से इसको क्लियर कर सकते हैं। यहाँ से भी अगर फ़ोटो लगाना है तो फ़ोटो लाना आपको पता ही है, यहाँ से फाइल में जाके यहाँ से प्लेस का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ से जहाँ पे भी जो भी आपको फ़ोटो लगाना है यहाँ से आप ले सकते हैं, जिस जगह भी आपने रखा हुआ है। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे आंसू फ़ोटो है, देखिए यहाँ पे क्लिक किया मैंने, यहाँ पे देखिए फ़ोटो है, वो भी मैं आपको लगा के दिखाई देता हूँ। ये देखिए जैसे ये फ़ोटो है, इसको मैं ओपन करता हूँ, सिंपल है, मुश्किल कुछ भी नहीं है। ये देखिए यहाँ पे आप इस तरह ड्रैग करके फ़ोटो भी लगा सकते हैं, ये देखिए फ़ोटो लगा दिया। अब मान लेते हैं ये वाला आपको नहीं चाहिए, टेक्स्ट नहीं, यहाँ कुछ आपको लिखना है, ये फ्रेम नहीं चाहिए आपको टेक्स्ट फ्रेम, तो आप इसको यहाँ से सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। मतलब खुद से स्टार्टिंग से ही आपको बनाना है, लोगो यहाँ पे लगा सकते हैं, एड्रेस दिया हुआ है, ये सब कुछ भी नहीं चाहिए, आप अपना एड्रेस यहाँ भी लिख सकते हैं। अगर ये नीचे वाला पोर्शन हमें नहीं चाहिए तो इसको सिलेक्ट करके आप यहाँ से डिलीट कर दीजिए और आपका जो भी मैटर वगैरह है यहाँ पे लोगो दे दीजिए, सब कुछ बताया गया, देखिए एकदम सिस्टमेटिकली समझाया गया। मान ले मान लेते हैं बोलेंगे नहीं भाई मुझे अपना खुद सा बनाना है, तो क्या करेंगे, तो यहाँ पे देखिए सब कुछ समझा दिया गया, देखिए ध्यान से देखिए समझा दिया गया, ये सब कुछ नहीं चाहिए तो यहाँ से सिलेक्ट कीजिए, यहाँ से आप इसको क्लियर कर दीजिए, क्लियर हो गया। यहाँ पे ये बॉक्स भी नहीं चाहिए, यहाँ से इसको क्लियर कर दीजिए। अब ये भी अगर नहीं चाहिए आपको, सिंपली इसको क्लिक करके यहाँ से डिलीट कर दीजिए। ये टेक्स्ट आपको नहीं चाहिए, यहाँ से आप फ्रेम नहीं चाहिए हटा दीजिए इसको, जो जो आपको नहीं चाहिए। तो आपको बना बनाए देखिए यहाँ पे लेआउट, यहाँ पे गाइडलाइन भी दिया हुआ, आपको समझा दिया गया है भाई कि इस एरिया में आपको बनाना है, सब सब, सब कुछ सिंपल है, कोई मुश्किल यहाँ पे नहीं है। उसके बाद शो कलर से देखिए जो कलर जो यूज़ किया है यहाँ पे दिखा रहा है, जो कलर आपको चेंज करना है यहाँ पे कलर भी चेंज कर सकते हैं, कुछ भी मुश्किल नहीं है। सिंपली आपको यहाँ पे लेआउट देखिए ये वाला आपका फ्रंट वाला पैनल है, ये वाला आपका बैक वाला है देख सकते हैं, और ये वाला देख सकते हैं यहाँ पे ये पैनल फोर्थ वाला ये अंदर चला जाता है। तो ये वाला आपका आउटसाइड का यहाँ पे ट्राईफोल्ड का पैनल आपको दिख रहा है। अब उसी तरह आप सेकंड पेज में जब जाते हैं, जो इनसाइड वाला इसमें नीचे क्लिक करते हैं, ये सब मुझे नहीं चाहिए, तो यहाँ से आप सिंपली इसको डिलीट कर दीजिए। जो मैटर वगैरह रहता है यहाँ से आप डिलीट करके आपको खुद से कुछ नहीं करना है, सिंपली इसको डिलीट कर दीजिए। या आपको टेक्स्ट मान लेते हो कोई टेक्स्ट है, इसको सिलेक्ट करके यहाँ से सिंपल है, यहाँ से आप इस पर क्लिक कीजिए। जैसे यहाँ पे कुछ लिखना है तो यहाँ पे जैसे मुझे यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया, अब यहाँ से लिखना है thanks for watching, जैसे यहाँ पे लिख देता हूँ T H A N K S thanks for watching लिख दिया, T C H I N G watching लिख दिया। अब इसको कलर करना है, सिलेक्ट कर लीजिए यहाँ से कलर, यहाँ इसमें से अगर नहीं मिल रहा है कोई दिक्कत नहीं है, नीचे यहाँ पे क्लिक कीजिए तो यहाँ पे कलर का यहाँ पैलेट आएगा, जो आपको कलर चाहिए यहाँ पे, जैसे यहाँ से ये कलर लेना है तो यहाँ बहुत सारे कलर्स है, जो जो कलर आपको चूज़ करना है, ये कलर लेना है, ओके कर दिया, ओके आ गया, ये कलर आ गया, यहाँ पे ओके किया, ये देखिए ये कलर यहाँ पे आ गया, क्लिक कर दीजिए, वो कलर देखिए यहाँ पे मिल गया। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, एकदम ईजी है, आपको सिर्फ ये बना बनाया आपको यहाँ पे पूरा सेटअप मिल रहा है। तो आप इस तरह से आप इसको इसको हटा सकते हैं। फिर इसको अगर जूम करके आपको देखना है तो कंट्रोल के साथ यहाँ पे प्लस कीजिए, देखिए जूम हो रहा है। उसके बाद यहाँ से हैंड टूल है, हैंड टूल से यहाँ पे सब कुछ देखिए, यहाँ पे आपका कंपनी का डिटेल्स वगैरह जो भी आपको ऐड करना है यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जो इनसाइड में जनरली क्या होता है, जब ब्रोशर्स बनाते हैं इनसाइड में जो पोर्शन रहता है, प्लस यहाँ पे देखिए गाइडलाइन यहाँ सब दिया हुआ है, देखिए गाइडलाइन वगैरह, तो ये अगर आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं गाइडलाइन, या आपको लगता है कि नहीं भाई फ्यूचर में मुझे और भी डिज़ाइन वगैरह बनाना है तो सिंपली टेक्स्ट वगैरह हटा दीजिए और यहाँ पे अपना जो मैटर है उसको आप यहाँ पे पुट कर सकते हैं। गाइडलाइन को भी अगर हम गाइडलाइन को ना छेड़ें, क्योंकि यहाँ पे बता दिया गया है कि इस पोर्शन मुझे टेक्स्ट रखना है, यहाँ पे मुझे फ़ोटो रखना है, सब कुछ आपको यहाँ पे बना बनाया आपको मिल जाएगा, कुछ भी मेहनत नहीं करना होगा, साइज नहीं लेना होगा, सब कुछ देखिए यहाँ पे, ये देखिए प्लेस आर्ट वर्क, आर्ट वर्क यहाँ पे देखिए यहाँ पे दिया है, यहाँ फ़ोटो लगा दीजिए, यहाँ पे टेक्स्ट लिख दीजिए, जैसा आपका दिल करे आप अपने हिसाब से आप इसको डिज़ाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए तीन हिस्सों में आपको दिखाई दे रहा है, ये देखिए एक हिस्सा, दो हिस्सा देखिए यहाँ पे ब्लू कलर से यहाँ पे दिया हुआ है, ये देखिए तीसरा हिस्सा, मतलब क्या छः पार्ट होता है। तो इस तरह आप ब्राउज़र डिज़ाइन वगैरह pagemaker 7.0 के अंदर आप कर सकते हैं। तो ये कहाँ मिलता है फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। विंडो में गया, यहाँ पे प्लगइन्स पैलेट है, यहाँ पे देखिए शो टेम्पलेट पैलेट, इसमें क्लिक कीजिएगा। देखिए यहाँ पे एक जो कैटेगरी है टेम्पलेट्स का, यहाँ से ब्राउज़र चूज़ कीजिएगा। यहाँ पे देखिए अनगिनत दिया हुआ है, देख सकते हैं, यहाँ बहुत सारे हैं आपके काम के, यहाँ पे देख सकते हैं डबल ट्रिपल सब दिया हुआ है यहाँ पे।
तो आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। मतलब स्टार्टिंग जब करेंगे pagemaker तो भी आपको टेम्पलेट आता है, अगर नहीं आ रहा है तो यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से प्लगइन्स में जाके यहाँ से आप शो टेम्पलेट पैलेट आप देख सकते हैं। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। और भी कुछ जानना है तो कमेंट अवश्य कीजिएगा। और देखिए ऐसे pagemaker से रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। अगर आप आ, मेरे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो आप देख सकते हैं मेरे प्लेलिस्ट है pagemaker का, वहाँ पे बहुत सारे वीडियो हैं और भी वहाँ से आप देखकर सीख सकते हैं। और मेरा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।